भाई स्वागत है आप सभी का wifistudy Studios पर, which is a part of Unacademy. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का दोबारा स्वागत है आप सभी की Speedy Science सीरीज की क्लास में। ठीक है, मैंने आपको पहले ही कहा था कि अगर आप इस क्लास में रेगुलरली आते हैं एट पी एम पर तो अपन लोग Speedy Science सीरीज स्टार्ट करेंगे नए क्वेश्चंस के साथ, कि हमारा जो कंटेंट रहेगा बिल्कुल नए क्वेश्चंस रहेंगे और क्वेश्चन ना उस लेवल पे रहेंगे जिस लेवल पे आपको एग्जाम में मिलते हैं। ठीक है, क्योंकि ये one of the best content है जो आपको मिल सकता है साइंस के लिए। ठीक है, रात को आठ बजे डेली क्लास हो रही है, हमेशा आप इस टाइमिंग पे कर सकते हैं। ठीक है, नमस्कार भाई, गुड इवनिंग सभी को। शेयर करना सेशन को, डेली आओ यार इस क्लास में। एक दिन के मेहमान जो बनते हैं, ठीक है, वो फिर मेहमान ही होते हैं। ठीक है, उनके घर बसर नहीं होते, सिंपल सी बात। ठीक है, आठ बजे की क्लास डेली देखना स्टार्ट करो। एसएससी एमटीएस का टारगेट करना चाहते हो तो सुबह भी आप wifistudy Studios पे आ सकते हो। सुबह कितने बजे? नौ बजे। ठीक है, बाकी सभी क्लास तो आप सभी जानते हैं कि हाँ भाई लूसेंट पाँच बजे होती है, अपना फिक्स टाइमिंग है इन सब क्लासेस की। ठीक है, चैनल सब्सक्राइब करिए, इंडियन पॉलिटी सर्च करिए। ठीक है, लाइव टेस्ट भी करेंगे अपना। ठीक है, ए दस पंद्रह पे लाइव टेस्ट भी होगा। देखो, और इम्पोर्टेंट चीज जो अपने हिसाब से जो मैं सर आपने बोला था कि सीरीज वाइज स्टार्ट करेंगे, बेटा सीरीज वाइज ही स्टार्ट किया है। ठीक है, अभी सीरीज वाइज ही स्टार्ट किया, लेकिन एक दो तीन तीसरे से स्टार्ट कर दिया। अपने जो अनअकैडमी की क्लास है ना बेटा, इस क्लास में मैं आपको हमेशा हर मंथ नहीं बोलता कि आप मेरे साथ प्लस कोर्सेज में जुड़िए, लेकिन मैं स्पेशल मंथ्स में बोलता हूँ कि हाँ भाई ये आठ मार्च में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ और ये सबसे उम्दा कंटेंट होगा। ठीक है, इसमें सभी सब्जेक्ट होंगे, रीजनिंग भी होगा, मैथ भी, इंग्लिश भी, और साथ के साथ मेरी जीके कंप्लीट। ठीक है, mock test solution standard book से कवर करेंगे, डाउट सेशन होंगे, ए टू जेड चीज जो आपको एक स्ट्रक्चर्ड कोर्स में मिलनी चाहिए ना बैच कोर्स में, वो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ अब आठ मार्च से। ठीक है, आप मेरे गोल एसएससी सिलेक्ट करके अनअकैडमी पे कैप्शन क्लिक करके मंथ सिलेक्ट करके इधर रेफर कोड डाल सकते हैं लाइव अमन। ठीक है, इस कोर्स का फायदा ये है कि इसकी फीस मात्र थ्री हंड्रेड पर मंथ है सभी सब्जेक्ट की। ठीक है, जुड़िए, इसमें आपको सब कुछ अवेलेबल होगा, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। चलिए स्टार्ट करते हैं Speedy Science सीरीज को। ठीक है, ये अपनी साइंस की सीरीज हमेशा करना है भाई, सुबह फिक्स रखो कि अब सुबह रात सुबह नौ बजे वाला और ये आठ बजे ये सेशन पक्के हैं। ठीक है, हमें करना है इसका फायदा। गुड इवनिंग भाई। चलिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इस क्वेश्चन का आंसर है, खतरनाक होंगे थोड़े से क्वेश्चन।
जो गाजर होती है वो लाल होती है, इसका ऑरेंज होती है, कहने का मतलब रेडी कलर कह सकते हैं, मैं तो उसे रेडी कहता हूँ, बस कोई दिक्कत नहीं है, रंग ऑरेंज कह लो, नारंगी टाइप्स, ठीक है। बताइए कैरेट इज नारंगी टाइप किस कारण से, क्या कारण है इसका, जल्दी से बताइए, ठीक। कमेंट बॉक्स में पीडीएफ आ जाएगा गारंटेड। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। कैरेट जो है नारंगी कलर की होती है, इसका कारण क्या हो सकता है बेटा, कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है बेटा, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा, ठीक है बेटा। आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है। कैरोटीन होने की वजह से, किस वजह से कि भाई कैरेट जो है उसमें कैरोटीन होता है, इस वजह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आपसे लीव्स हरी की होती है, पत्तियां हरी की होती हैं, ठीक है, और कैरेट रेड की होता है, हमारे ब्लड का कलर रेड किस वजह से होता है, ठीक है, ये सब चीजें पूछी जाती है, यही सब चीजें हमें कवर करनी है, यही सब चीजें हमारे क्लास में जो पूछी जा रही है वही क्वेश्चन में आएगा। बताओ इसमें से कौन सा रूटलेस है, ठीक है, ऐसा कौन सा प्लांट है जिसकी जड़ नहीं होती, खतरनाक क्वेश्चन, जल्दी से बताइए आंसर क्या है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, कौन सा ऐसा प्लांट है जिसकी जड़ नहीं है, कमेंट करिएगा आंसर क्या है। बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन है, देखो यार अपन लोग टारगेट उन्हीं चीजों को कर रहे हैं जो आपके हंड्रेड परसेंट पेपर में आने वाले क्वेश्चन है इस सीरीज में, ठीक है। स्पीडी साइंस सीरीज में हम वही चीज करने वाले हैं। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, रूटलेस कौन सा, बेसिक जो जिंजर है उसका रूट नहीं होता, ठीक है, दिमाग रखिए रूट नहीं होता, स्टेम्स होती हैं इसमें, ठीक है, स्टेम टाइप है, ठीक है, मॉडिफाइड स्टेम है। चलो एक और क्वेश्चन देखिए, which among the given is not a endocrine gland, कौन सा इसमें से एंडोक्राइन, बेसिक क्वेश्चन, साफ देख सकते हो एक चीज दिख रही है वो जो अपना एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है, साफ क्लियर दिख रहा है इसमें कि हाँ भाई ये एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है, कौन सी नहीं है, कमेंट करिएगा आंसर क्या होगा, कौन सा इसमें से एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है। देखो यार इन क्वेश्चंस के फायदे क्या है, इन क्वेश्चंस को ना हम डायरेक्टली पेपर में आपको ये क्वेश्चन मिल सकते हैं, क्योंकि ये टू द पॉइंट क्वेश्चन है, छोटे छोटे क्वेश्चन है, आपको ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे आपको। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, कौन सा एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है, आंसर क्या होगा, ठीक है बेटा, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। चलो जी आंसर है बेटा, याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, स्प्लीन है, क्योंकि ऑब्वियसली थायराइड, एड्रेनलिन, पीयूषिका ग्रंथि, ये सब कुछ जो है एंडोक्राइन से ही संबंधित हमारे शरीर का हिस्सा है, ठीक है। लेकिन स्प्लीन एक क्या है, स्प्लीन है जिसमें आरबीसी खत्म होते हैं जाके, आरबीसी जो डेड होते हैं ना, आरबीसी जो जिनका लाइफ स्पेन 120 दिन पूरे हो जाते हैं, मृत्यु के निकट होते हैं, 120 दिन पूरे होते ही ये स्प्लीन में जाते हैं, ठीक है, तो आरबीसी संबंधित है स्प्लीन, ठीक है। तो बेसिक सा क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आप दिमाग में रखो, पेपर में भी आएंगे आपके, ठीक है। चलो एक और question, blood vessel supplying blood to the kidneys, बताइए, बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन, कौन सा ब्लड वेसल है, रक्त जो ऐसा ठीक है नली है जो कि बेटा ब्लड सप्लाई करती है किडनी को, कमेंट करिए किडनी से कनेक्टेड कौन सी, कौन सा किडनी से कनेक्टेड है, बेसिक सा क्वेश्चन बताइए, क्या ऐसा जो किडनी से कनेक्टेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, देखो यार किडनी से कनेक्टेड क्या है हमें पता होना चाहिए, बहुत महत्वपूर्ण सवालों में से एक, किडनी से कनेक्टेड क्या है। ठीक, खतरनाक क्वेश्चन है कि नहीं? ठीक है, खतरनाक क्वेश्चन है कि नहीं बेटा? आंसर है रेनल आर्टरी। ठीक है, रेनल आर्टरी होती है तो धमनी है। ठीक है, रेनल आर्टरी इसका आंसर है। मुश्किल क्वेश्चन है थोड़ा सा, मैंने आपको लेवल के क्वेश्चन पूछना, आपको किसी भी एक एग्जाम के लेवल में साइंस का क्वेश्चन कुछ ऐसा ही मिलने वाला है। ठीक है, प्रैक्टिस करो अपने सौ क्वेश्चन यहाँ पे रोज ट्राई मारोगे ना आठ पी एम पे, आप इस चीज को जान लेना क्वेश्चन से बाहर नहीं जाएगा कुछ भी। ठीक है, ये बात हो रहा है, इसकी थ्योरी पढ़नी है तो आप मेरे प्लस कोर्सेज में आके आप चीजों को समझे, क्वेश्चन से बाहर कुछ नहीं जाएगा। ठीक है, समझने का भी प्रयास करें इन सब चीजों को। चलिए एक और क्वेश्चन है, टॉलेस्ट प्लांट, पूरी दुनिया में सबसे लंबा प्लांट कौन सा? अब इसमें सबसे लार्जेस्ट नहीं पूछा है, सबसे लार्जेस्ट नहीं पूछा है, ठीक है, सबसे टॉलेस्ट पूछा है, बताइए कौन सा होगा सबसे टॉलेस्ट प्लांट कौन सा है बेटा? कमेंट करिएगा आंसर क्या होगा। ठीक है, तो आंसर क्या है बेटा? इक्लिप्टस इसका आंसर है। ठीक है, इक्लिप्टस इसका आंसर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। ठीक है, टॉलेस्ट का अगर आपसे बोला जाए तो याद रखिएगा एक्लिप्टस इसका आंसर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, एक्लिप्टस इसका आंसर है। ठीक है, हमें पता होगा एक्लिप्टस, आप सभी जानते हो बेटा, शेयर करना सेशन को। हाँ जी बताइए। देखिए अपनी बुद्धि तो इंसान को जल्दी आ जाती है, ठीक है, ठोकरें खा खा के ज्यादा जल्दी आती है, ठीक है, अनसक्सेसफुल होके किसी कारणों से। ठीक है, चलो अब ये कह रहा है कि ये जो विजडम टीथ है कौन सा मोलर टीथ है? देखो अपने तीन चार जितने भी दे रखे हैं उसमें से कौन सा मोलर टीथ जो है अकल दाढ़ होती है, जल्दी से बताइए अकल दाढ़ कौन सी होती है? कहते हैं ना अकल दाढ़ आ रही है भाई, दर्द होती है ना अकल दाढ़ से बहुत ज्यादा, ठीक है, उसे निकलवाना पाप होता है, खतरनाक है भाई निकलवाना तो, मतलब ऐसा है कि मतलब बिल्कुल रो देने वाली बात है। आंसर क्या इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए बेटा। संदीप, जैसे पहले मैंने आपका पांच बजे लूसेंट स्टार्ट किया है ना कि हम पांच बजे पहले लूसेंट तीस दिन में टारगेट कर लेंगे पूरा, उसके बाद टॉपिक टू टॉपिक चलेंगे, वैसे ही इसमें भी मैंने इसमें बीस दिन का टारगेट किया है, स्पीडी साइंस का मैंने बीस दिन का टारगेट किया है। पहले बीस दिन में हम प्रैक्टिस करेंगे, उसके बाद हम चलेंगे। ठीक है, आंसर क्या है बेटा इस क्वेश्चन का? थर्ड मोलर टीथ इसका आंसर है, थर्ड मोलर टीथ इसका आंसर है। अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, चलो देखो एक और क्वेश्चन, ये बताओ, plant absorb most of the water needed by them through which of the following. देखिए बेसिक है कि जो हमारे पौधे होते हैं वो पानी को एब्जॉर्ब कैसे करते हैं, क्या ऊपर से जो बारिश होती है उससे कि या जमीन से जो पानी ऊपर की तरफ रूट्स के थ्रू जाता है उससे? अब आप बताइए कॉमन सेंस का क्वेश्चन, ठीक है, कॉमन सेंस का क्वेश्चन कि भाई प्लांट कैसे ज्यादा एब्जॉर्ब करता होगा पानी को, बताइए।
ठीक है, बताओ, जल रूट हेयर से, ठीक है, रूट हेयर से या फिर किसी और चीज से, जल्दी से, ठीक है। हाँ बिल्कुल डियर सुचरिता, आपके लिए ये भी कर देंगे काम, रूट हेयर से। देखो यार मैं आपको सिंपल सी बात बताऊं, हम पानी हम ज्यादातर जमीन के अंदर डालते हैं, उसी से पानी क्या है पूरे प्लांट को मिलता है। तो मेरे हिसाब से रूट एयर्स जो है ये ज्यादा मोस्ट प्रोबेबली आंसर है जिसका आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलो एक और क्वेश्चन देखिएगा, ब्लड प्रेशर को मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट, बेसिक क्वेश्चन है, हमें आते हैं ये क्वेश्चन, हमें पता होने चाहिए यार, ठीक है। मैं आपको वो क्वेश्चन करा रहा हूँ जो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वो क्वेश्चन करा रहा हूँ मैं आपके लिए जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है ना वो मैं आपको करा रहा हूँ, ठीक है बेटा। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा, आंसर है, ठीक है, सिग्नोमैनोमीटर इसका आंसर है, ठीक है, सिग्नोमैनोमीटर इसका आंसर है। बहुत ही आसान question. Which among the given food crop has the maximum content of protein, बताइए कौन सी फूड क्रॉप है जिसमें प्रोटीन का कंटेंट सबसे ज्यादा है, ठीक है, प्रोटीन का कंटेंट सबसे ज्यादा है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करेंगे, ठीक है, प्रोटीन का कंटेंट सबसे ज्यादा है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा, ठीक है, महत्वपूर्ण सवाल, ठीक है, महत्वपूर्ण सवाल, प्रोटीन का कंटेंट सबसे ज्यादा किसमें है, कौन सी, ठीक है, फूड क्रॉप है जिसमें सबसे ज्यादा प्रोटीन का कंटेंट, ठीक है। अगर बीइंग अ वेजिटेरियन तो कुछ बच्चे तो जानते ही होंगे, सभी जानते होंगे वैसे तो कि भाई सोयाबीन ना बहुत ज्यादा प्रोटीन युक्त होता है, ठीक है, प्रोटीन युक्त होता है। वैसे तो देखो यार पल्सेस जितनी भी होती है ना, लिग्यूमिनस जितने भी होते हैं, मैं आपको बताऊं दाल जितनी भी है वो सब प्रोटीन का ही सोर्स होती है, ठीक है, लेकिन इसमें सोयाबीन जो है सबसे ज्यादा होगा, सिंपल सी बात है, हमें पता होना चाहिए, ये क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नया क्वेश्चन है, बताइए exchange of gases in mammals take place through which of the following, ठीक है, इजी है क्वेश्चन, वैसे क्वेश्चन में कुछ दिक्कत नहीं कि भाई अपना रेस्पिरेशन, श्वासन प्रक्रिया, जिसको रेस्पिरेशन का जिसे पता होगा उसको ये क्वेश्चन आता होगा, जिसको श्वासन प्रक्रिया का रेस्पिरेशन सिस्टम का पता होगा उसे ये क्वेश्चन आता होगा, ठीक है, बेसिक सा क्वेश्चन है, ठीक है, बेसिक सा क्वेश्चन है। आंसर क्या है बेटा, एल्विली, ठीक है, इसका आंसर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। चलो एक और क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, बताइए which among the given is the treatment of water pollution, बताइए इसमें से कौन सा वाटर पोल्यूशन का ट्रीटमेंट है कि भाई अगर जल प्रदूषण है तो उसका ट्रीटमेंट इसमें से एक है, कमेंट करिए कौन सा इसमें से जल प्रदूषण का ट्रीटमेंट है, कमेंट करिएगा आंसर क्या होगा, ठीक है, इसमें से कौन सा जल प्रदूषण का इलाज है, कमेंट करें आंसर क्या है, ठीक है, बेसिक सा क्वेश्चन, ठीक है, कौन सा जल प्रदूषण का इलाज है, ठीक है, आंसर क्या है बेटा इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन। ठीक है, आरओ है बिल्कुल ऑब्वियसली यार। ठीक है, हम क्या करते हैं, पानी फिल्टर ही तो करते हैं, आरओ ही तो। देखो बेसिक सा क्वेश्चन है, ऐसा है कि मतलब घर का क्वेश्चन हुआ। <laughs> ठीक है, ये क्वेश्चन घर का क्वेश्चन हुआ, सिंपल सा कह रहा है कि भाई घर में आरओ लगता है वो किस लिए लगता है, पानी साफ करने के लिए, तो रिवर्स ऑस्मोसिस होता है उसमें। ठीक है, कुछ बच्चे फिर भी होशियार बन रहे हैं। ठीक है, कुछ बच्चे फिर भी होशियार बने। बेटा अलका चौहान अपनी डेली की टाइमिंग 8 PM है, इसी चैनल wifistudy Studios पर 8 PM पर स्पीडी सीरीज स्टार्ट करी है। आज पहली क्लास समझिए आप, पार्ट थर्ड है लेकिन कोई नहीं, पहली क्लास ही समझेंगे इसे। ठीक है, 8 PM पे डेली ये सेशन होता है इसी चैनल पे, फिर लाइव टेस्ट कराएंगे रात को wifistudy पे। आंसर क्या इस क्वेश्चन बेटा, हमारे जो कौन सा टिश्यू है जैसे नेल्स, हुफ्स और हॉर्न्स बनते हैं, जो हमारे <laughs> नाखून होते हैं, जो हमारे जो हमारे तो नहीं किसी और के होंगे, सींग जो होते हैं, ठीक है, वो किसके बनते हैं, कौन से उतक के बनते हैं? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, कमेंट करिए। महत्वपूर्ण सवाल किसके बनते हैं, अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उतक किसका बनता है, कमेंट करिएगा, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शेयर करो यार सेशन को, जल्दी से बताओ आंसर क्या है। ठीक है सर, पीडीएफ आपको बेटा, पीडीएफ कहाँ पे मिलती है, पीडीएफ आपको कमेंट बॉक्स पे 100% मिलता है लिंक पीडीएफ का। ठीक है, वहां से आपको डाउनलोड कर लेनी है। कैरेटीन इसका आंसर है, उतक जो है कौन सा, कैरेटीन है, जिससे हमारे नेल्स, हॉर्न्स, हुफ्स ये सब बनते हैं। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Fluid part of blood devoid of corpuscles is called as what, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा, जल्दी से बताइए। ठीक है, आंसर क्या है बेटा इस क्वेश्चन का, जल्दी से कमेंट करेंगे। ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। ठीक है, देखो हमारे ब्लड का ऐसा कौन सा फ्लूइड पार्ट है जिसमें क्या है, ठीक है, कणिकाएं नहीं है, कर्प्लस नहीं है, जल्दी से बताइए। ठीक है, कमेंट करिएगा कर्प्लस किसमें नहीं है, तो याद रखिएगा आंसर है सीरम। सीरम में जो है कॉर्पलसिस नहीं है। एक अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बताइए, ये क्वेश्चन ही कर रहे, बताइए in the eye donation which part of eye is transplant. देखो हमें पता है कि आंखें जो हम अपनी डोनेट करते हैं अगर, ठीक है, आंखों का जो दान होता है उसमें कौन सा भाग है उसी को डोनेट किया जा सकता है, बाकी सब पूरे आईज को डोनेट नहीं करते। जल्दी से बताइए कौन सा भाग है आंखों का जिसको डोनेट किया जाता है। ठीक है बेटा, आसान है क्वेश्चन, आंखों के कौन से भाग को डोनेट किया जाता है। ठीक है बेटा, 11 बजे वाली क्लास में मैं अभी लिंक डलवाऊंगा, वो किस लिए, क्योंकि हम अपन लोगों ने ना 11 बजे क्वेश्चन बैंक सीरीज स्टार्ट करी है। 5000 क्वेश्चन बैंक अगर पढ़ लोगे ना, अपडेटेड सीरीज है, नई सीरीज स्टार्ट करा रहा हूँ आज, 5000 क्वेश्चन बैंक पढ़ लोगे तो आपको ऑब्वियसली बहुत कुछ कवर होगा। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कॉर्निया। ठीक है, कॉर्निया को हम शेयर करते हैं, ठीक है, कॉर्निया को ट्रांसप्लांट करा जाता है। थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन किसके द्वारा दी गई, basic question, theory of evolution किसके द्वारा दी गई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन किसके द्वारा दी गई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, जल्दी से बताइएगा और शेयर करिएगा सेशन।
ठीक है, सेशन को शेयर करिएगा, जल्दी से बताइएगा थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन किसके द्वारा दिया गया। ठीक है, आसान है क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा। ठीक है, थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन किसके द्वारा दिया गया? आंसर याद रखिएगा चार्ल्स डार्विन के द्वारा। किसके द्वारा? चार्ल्स डार्विन के द्वारा दिया गया। महत्वपूर्ण खतरनाक क्वेश्चन। ठीक है, चलो एक और क्वेश्चन देखिए। तो अपन लोग दो चीजें जानते हैं कि भाई जाइलम, ये एक जाइलम का क्वेश्चन और दूसरा फ्लोएम का क्वेश्चन। ठीक है, ये दो क्वेश्चन हम सारे जानते हैं। ठीक है, ये दो क्वेश्चन जो है इनके क्वेश्चन आने चाहिए कि भाई जाइलम जो है प्लांट में किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। कमेंट करिएगा। बेटा पैनल से क्लास सिर्फ एक दो दिन का रह रहा है कि मैं आपको पैनल से क्लास स्टार्ट कराने वाला हूँ। पैनल एक बार रेक्टिफाई हो जाए अपना, ठीक है, थोड़ा सा खराब हो गया स्क्रीन उसकी वजह से, लेकिन ऐसा है कि अपना कंटेंट और ज्यादा डिलीवर कर रहा हूं मैं आपको। ठीक है, क्लासेस आपकी रेगुलर हो रही है, हर एक चीज हो रही है। इवन मैंने ग्यारह बजे का क्वेश्चन बैंक लगा दिया। ठीक है, तो आपकी क्लासेस सारी जाइलम वाटर ट्रांसपोर्ट से संबंधित है, ठीक है, जाइलम वाटर ट्रांसपोर्ट से संबंधित है और फ्लोएम जो है, ठीक है बेटा, फ्लोएम जो है फूड ट्रांसपोर्ट से संबंधित है, याद रखिए फूड ट्रांसपोर्ट से संबंधित है। चलो एक और क्वेश्चन देखिए, खतरनाक क्वेश्चन है, पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, क्लास ऐसी है जिसमें पढ़ोगे पूरा तभी समझ पाओगे। जैसे ये क्वेश्चन देखो, जो genetic material that contain all the information, देखो हमारे शरीर के विकास के लिए जो जेनेटिक मटेरियल चाहिए वो जेनेटिक मटेरियल बेटा ऑर्गेनिज्म में कौन किसमें होता है, कमेंट करिएगा किसमें होता है। आंसर क्या बेटा, जो मेरे एसएससी के गोल में प्लस कोर्सेज में जुड़ रहे हैं वो रेफर कोड यूज करेगा लाइव अमन। ठीक है, ये अपना रेफर कोड है और क्लासेस इंपोर्टेंट आठ मार्च से लाइव हो रही है, प्लस क्लासेस जो आपके काम आएंगी, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्लासेस। आंसर क्या इस क्वेश्चन का, ठीक है बेटा, आंसर क्या इस क्वेश्चन का, डी ऑक्सीरिबो न्यूक्लिक एसिड कहने का मतलब डीएनए की बात हो रही है। ठीक है, डीएनए में होता है सारा जेनेटिक मटेरियल। <clears throat> बताओ, अगर मैं मान लो पहाड़ पे चला गया, ठीक है, माउंट एवरेस्ट पे चला गया, वहां पे हमारा जो आरबीसी है वो डिक्रीज होगा इंक्रीज होगा, बताइए क्या होगा। ठीक है, रेड ब्लड कॉर्पस जो है उसका जो साइज है वो इंक्रीज होता है डिक्रीज होता है। खतरनाक क्वेश्चन है, यही सब क्वेश्चन है जो नए मैं सीरीज में कराना चाहता हूँ। स्पीडी साइंस सीरीज मैंने इसलिए स्टार्ट करी है कि मैं आपको वो नया कंटेंट प्रोवाइड करा सकूं जो आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन दिलाएगा। साइंस का इकलौता रामबाण है ये स्पीडी साइंस सीरीज जो रात को आठ बजे मैं कराता हूँ। मैं आपको बता देता हूँ, मैं सैटरडे संडे कुछ क्लासेस में सैटरडे संडे मिस नहीं करता। पहला पांच बजे का लूसेंट, इससे उम्दा जीके का क्वेश्चन कंटेंट नहीं आ सकता। सात बजे का wifistudy पे दोबारा, ठीक है, करंट अफेयर टाइप्स क्लास होती है पूरी पांच सात और या आठ बजे का स्पीडी साइंस, ये मैं इवन सैटरडे संडे भी बंद नहीं कराता। नंबर में इंक्रीज होगा, आरबीसी जो है बढ़ जाते हैं। ठीक है बेटा, याद रखिएगा आरबीसी के जो नंबर है, count of RBC will increase. जैसे अगर कॉमन सेंस 5.5 है तो ये 6.5 के आसपास हो जाता है। चलो एक और क्वेश्चन देखिए, ये नहीं करेंगे, ठीक है। ओवेडिया ऑविस जो है किसका साइंटिफिक नेम है, कमेंट करेगा ओवेडिया ऑविस किसका साइंटिफिक नेम है।
ठीक है, ओवेडिया ऑविस जो है किसका साइंटिफिक नेम है? ठीक है, ओवेडिया ऑविस जो है, ठीक है, ओवेडिया ऑविस किसका साइंटिफिक नेम है, कमेंट करिएगा। ठीक है, thanks helpful. ठीक है, चलो एक और क्वेश्चन देखिए, आंसर क्या बेटा, शिप इसका आंसर है ऑब्वियसली। देखो यार, मैं आपको पहले और करा रहा था, साइंटिफिक नेम मैंने बहुत कराया आपको, ठीक है, मैं लेकिन अब और अपडेट कराने वाला हूँ कि कुछ और साइंटिफिक नेम ऐसे हैं जो हमारे लिए खतरनाक हैं, हमें पढ़ने चाहिए। ऐसे साइंटिफिक नेम जितने भी हो सकते हैं मैं पॉसिबली आपको कराऊंगा, जितने भी पॉसिबली हो सकते हैं सारे कराऊंगा। ठीक है, A to Z scientific name इसी सीरीज में। ठीक है, आपका साइंस का जो रामबाण इलाज है वो ये क्लास होगी आठ बजे, पंद्रह बीस दिन लगातार देखनी है। आंसर क्या, ठीक है, देखो हमारे जो प्लांट विल्टिंग होती है ना, ये किसकी वजह से, पानी अगर बहुत ज्यादा हो या किसी और चीज के लिए बताइए, वाटर ज्यादा होने की वजह से विल्टिंग होती है क्या? सिंपल सा सवाल है, विल्टिंग किसकी वजह से होती है, जल्दी से बताइएगा। ठीक है, विल्टिंग किसकी वजह से होती है, छोटा सवाल है, आंसर क्या होगा? ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, विल्टिंग किसकी वजह से होती है प्लांट में? मैं आपसे पूछ रहा हूँ क्या पानी की वजह से होता है क्या ऐसा? पानी की वजह से, देखो सिंपल सा है, ब्लॉकेज ऑफ जाइलम। ठीक है, आप पानी की वजह से विल्टिंग होती है बेटा, याद रखिएगा, सोइल में वाटर की कमी की वजह से जाइलम ब्लॉकेज होगा तो उससे पानी गया, पानी नहीं मिलेगा, है ना, जब पानी नहीं मिलता प्लांट तो विल्ट होगा ना पूरा। तो वही कंसेप्ट है, हमें कंसेप्ट पे जाना है, ठीक, कंसेप्ट पे जाना है। बताइए क्वेश्चन आंसर बताइए, रोडेंटियस कायरस जो है ये किसका साइंटिफिक नेम है, जल्दी से बताइए। ठीक है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है मानसी सिंह, आप जितना समय निकाल सकते हो उतने समय में आप मेरी क्लासेस देखिए, या फिर मेरे प्लस कोर्सेज में आके पर्टिकुलरली एक क्लास में आप सारा कुछ कवर करिए। ठीक है, आंसर है स्क्वायरल इसका आंसर। ठीक है, स्क्वायरल इसका आंसर है, बहुत ही आसान है, रोडेंटिया स्क्वायरस। मैं प्लस क्लासेस इसलिए कहता हूँ, जैसे आप छह सात क्लासेस करते हैं ना, प्लस कोर्सेज में आके आप क्या करेंगे कि आपको सिर्फ एक क्लास करनी पड़ेगी, आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग आपकी क्लासेस शेड्यूल होगी, एक सब्जेक्ट पे सिर्फ एक क्लास, आपको बस उसी में पढ़ना है, उसी से कवर हो जाएगा। जैसे मैंने पहले पंद्रह बीस दिन पॉलिटी पढ़ाई, अब मैं पंद्रह बीस दिन हिस्ट्री पढ़ाऊंगा, फिर स्टैटिक जीके पढ़ाऊंगा, ऐसे अपना ऑर्डर में रहेगा तो अपना पूरा कवर हो जाएगा। ठीक है, प्लस कोर्सेज के लिए रेफर कोड है लाइव अमन। ठीक है, चलो, bone ossification test is conduct to ascertain, बताइए किससे संबंधित है, बोन ऑसिफिकेशन टेस्ट किस लिए होता है, कमेंट करिएगा। आंसर क्या है बेटा, शेयर करो सेशन को, लाइक करो, जल्दी से बताओ बोन ओसिफिकेशन टेस्ट किस लिए होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। बोन ऑसिफिकेशन टेस्ट किस लिए होता है, कमेंट करें बेटा, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बोन ऑसिफिकेशन टेस्ट किसके लिए होता है, कमेंट करिएगा। बेसिक सा क्वेश्चन है, सभी को बताऊंगा, ठीक है, बेसिक सा क्वेश्चन है, सभी को पता होगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
ठीक है, चलो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, याद रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। बोन ऑसिफिकेशन टेस्ट किसके लिए होता है? याद रखिए टेंटेटिव एज के लिए, पता लगाने के लिए भाई एज कितनी है। ठीक है, आ, प्यारा क्वेश्चन, इसमें से ऐसे चार ऑप्शन में से कौन सा है जिसमें हार्ट के वॉल्व्स नहीं होते? ठीक है, जैसे हमारे में होते हैं वॉल्व्स नहीं होते, किसमें? जल्दी से किसमें वॉल्व्स नहीं होते कमेंट करिए। अच्छा क्वेश्चन है बेटा, शेयर करना सेशन को जल्दी से बताएगा। ठीक है बेटा, सारी क्लासेस एक ही में है, साइंस अगर पढ़नी है चाहे किसी एग्जाम की भी तैयारी करनी हो, यहाँ पे स्टार्ट कर दो, आठ पी एम पे स्टार्ट कर दो, साइंस अगर पढ़नी हो किसी भी एग्जाम के लिए। फिश है भाई, ठीक है, देखो कुछ बच्चे आंसर मैमल बता रहे हैं, भाई मैमल तो कतई नहीं हो सकता, ठीक है, वॉल्व्स के बिना काम ही नहीं है हार्ट का, ठीक है, पहली बात तो ये, ठीक है, रेप्टाइल भी नहीं है, एम्फीबियन नहीं है, फिश इसका आंसर है। आसान क्वेश्चन था यार, ठीक है, बहुत ही इजी क्वेश्चन था, ठीक है, बहुत ही इजी क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट तो है ही है, इंपॉर्टेंट तो सारे। जैसे ये क्वेश्चन देखो, समझो थोड़ा सा, बताओ आंसर क्या होगा, क्या आंसर हो सकता है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएंगे। ठीक है, आपको प्लस कोर्सेज में आके, ठीक है, पर्टिकुलर क्लासेस में आना है फिर, ठीक है, आपका टाइम भी बचेगा और आपकी तैयारी भी हो जाएगी। लाइव अपन रेफर कोड यूज करिए, थ्री हंड्रेड पर मंथ आपका बढ़ता कॉस्ट, ठीक है, बता भी चुका हूँ आपको। ठीक है, आंसर क्या बेटा इस क्वेश्चन का, substance that stimulate the production of antibodies when introducing. देखो कौन सा सब्सटेंस है जो कि एंटीबॉडीज जो है स्टिमुलेट करता है, ठीक है, उत्तेजित करता है जब इसको ब्लड के अंदर डाला जाता है। सवाल पूछा कि कौन सा इसमें सब्सटेंस है, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या। ठीक है, तो बेसिक क्वेश्चन है ना, तो बेसिक क्वेश्चन है, आंसर इसका एंटीजन इसका आंसर है, ठीक है, दिमाग पर रखिए एंटीजन इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है बेटा, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर ये है। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखिए, in human body ligaments are made up of, बताइए ह्यूमन बॉडी में जो लिगामेंट्स है वो किसके बनते हैं। देखो यार, मैंने आपको सौ बार ही समझा दिया कि जो लिगामेंट्स होते हैं ना बेटा, ये अपने कनेक्टिव टिश्यू है। सौ बार ही बताया लिगामेंट्स और टेंडन के बारे में कि कनेक्टिव टिश्यूज है, ठीक। अब ये कनेक्टिव टिश्यू बनते किसके हैं, कनेक्ट क्या करते हैं वो तो हमें पता है, बनते किसके हैं ये बताओ, ये बताओ। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, शेयर करना सेशन को जल्दी से बताएगा। लिगामेंट जो है ये किसका बनता है, कमेंट करिएगा आंसर क्या होगा। ठीक है, आंसर क्या है बेटा इसका, व्हाइट फाइबर का है, ठीक है, सम येलो इलास्टिक फाइबर भी होता है, व्हाइट फाइबर तो होता ही होता है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है, महत्वपूर्ण सवाल है, पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। <clears throat> ठीक है बेटा, डीएवी बोर्ड एग्जाम, ठीक है, नहीं बेटा बोर्ड एग्जाम का अलग से तैयारी करो, ठीक है, बोर्ड एग्जाम की अलग से तैयारी करो। ये competitive exam, SSC, railway, defence, UPSC, state PCS, इन सब के लिए ये क्लास, ठीक है। आप गलत गाइडेंस ना लें, मैं चाहता हूं आप सही गाइडेंस पे चले। जो भी बच्चा पढ़ने आया वो अपने फ्यूचर का सोचे, ठीक है, गाइडेंस के हिसाब से चलो, ठीक है। This is for SSC class, किसके लिए? एसएससी है, रेलवे है, ठीक है, डिफेंस है, यूपीएससी, स्टेट पीसीएस, इन सब के लिए क्लासेस है, ठीक है, दिमाग रखिए। चलिए आंसर क्या है? कैनिस वेलोप्स जो है किसका साइंटिफिक नेम है? आंसर इसका लोमड़ी का, ठीक है, फोक्स का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा सकता है। चलो एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, magnesium is the constant metal of which of the following? Answer क्या है इस क्वेश्चन का? मैग्नीशियम इज अ कांस्टेंट, बड़ा प्यारा क्वेश्चन, सभी जानते हैं मैग्नीशियम किसका हिस्सा है, ठीक है, मैग्नीशियम किस पे पाया जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, देखो यार बेसिक सा क्वेश्चन है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? मैग्नीशियम किसमें पाया जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा जल्दी से बताएगा। मैग्नीशियम किसमें पाया जाता है? क्लोरोफिल में, ठीक है, क्लोरोफिल में पाया जाता है। महत्वपूर्ण सवाल मैं आपको सभी को बताता हूँ यार, एक छोटी सी चीज याद रखो, पत्तों में क्या चीज होती है, कौन सा मेटल सबसे ज्यादा होता है, तो हमें पता ना मैग्नीशियम होता है, पत्तों में क्लोरोफिल है, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम है, ठीक है, पत्तों में क्लोरोफिल और क्लोरोफिल में मैग्नीशियम है, उसी हिसाब से क्वेश्चन आ रहा है आपका, ठीक है, पार्टिसिपेट करो, क्वेश्चन अच्छे हैं, ठीक है। देखो अपनी लूसेंट सीरीज कौन कौन नहीं देख रहा है, लूसेंट सीरीज देखना स्टार्ट करो पांच बजे, मैं आपको कहता हूं पांच बजे, छह, पांच बजे, सात बजे और आठ बजे, इन तीन सेशन में आना अनिवार्य है आपके लिए, ठीक है। फेलिस कैटस जो है किसका साइंटिफिक नेम है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है बेटा इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएंगे। फेलिस कैटस किसका साइंटिफिक नेम है, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएंगे, ठीक है। आसान क्वेश्चन है बेटा, याद रखिए, कैट का बिल्ली को कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, नए नए क्वेश्चन आ रहे हैं, सीखने को भी बहुत कुछ मिल रहा है जो अपने पेपर में आ सकता है। बिट्टू इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। एवरेज लाइफ स्पेन आरबीसी का कितना है बेटा, जल्दी से बताइएगा, आरबीसी का एवरेज लाइफ स्पेन कितना है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। आंसर क्या है बेटा इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा, ठीक है। है ना क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, ठीक है। मैं तभी कहता हूँ स्पीडी साइंस सीरीज ज्वाइन कर लो सारे के सारे, आठ बजे डेली फिक्स रखो ना टाइमिंग, ठीक है, फिक्स रखो टाइमिंग, ठीक है। चलो जितने बच्चे देख रहे हैं फिक्स रखो टाइमिंग, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? 120 इसका आंसर है, ठीक है। ओहो, यहाँ तो खेल हो गया, ठीक है। इधर कह रहा है, अच्छा इसमें साफ दे ही रखा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, 100 से 120 होता है तो अपना आसान है ये क्वेश्चन, ये कोई इसमें मुश्किल नहीं है, ठीक है। ये क्वेश्चन नहीं करेंगे, बताइए, ठीक है। मैं साइंटिफिक नेम आपको सारे कवर कराने वाला हूं अब इस क्लास में। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, ठीक है। कह रहा है टेक्टोना, ठीक है, टेक्टोना ग्रैंडिस जो है ये किसका साइंटिफिक नेम है? कमेंट करिएगा टेक्टोना ग्रैंडिस जो है किसका साइंटिफिक नेम है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए, ठीक है। चलो मैं आपको बेसिक बेसिक क्वेश्चन करा रहा हूँ और सारे के सारे क्वेश्चन आपके काम के हैं। टीक जो है ना, टीक जो हम लकड़ी यूज करते हैं, तो इन सब के ऊपर क्वेश्चन आते हैं। Tectona grandis. Study of field crop को क्या कहा जाता है? जल्दी से बताएगा। फील्ड क्रॉप की स्टडी को क्या कहा जाता है? जल्दी से बताएगा। फील्ड क्रॉप की स्टडी को क्या कहा जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? जल्दी से बताइए, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। फील्ड क्रॉप की स्टडी को क्या कहा जाता है? बेसिक क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन। अभी मैं लाइव टेस्ट कराऊंगा दस पंद्रह पे बेटा, ग्यारह बजे के क्वेश्चन बैंक के से पहले ही करा देंगे लाइव टेस्ट अपना, है ना। अपनी लाइव टेस्ट जो है वो क्लास तो अपनी इंपॉर्टेंट है कि हाँ हम लाइव टेस्ट करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं क्लासेस में, ठीक है। तो लाइव टेस्ट होगा। एग्रोनॉमी का आंसर है, ठीक है, एग्रोनॉमी का आंसर एक और क्वेश्चन है, ठीक है, <clears throat> ये नहीं कर रहे। Which of the following cell secrete insulin, कौन सा सेल इंसुलिन सिक्रेट करता है? आसान क्वेश्चन, जल्दी से बताइएगा। कौन सा सेल जो है इंसुलिन सिक्रेट करता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, कमेंट करेगा। अच्छा मेरे को एक बार कमेंट कर दो कि कौन कौन सा बच्चा कल भी स्पीडी साइंस में आने वाला, मतलब लगातार 20 दिन कौन सा बच्चा आने वाला, लगातार 20 दिन, इवन सैटरडे संडे 20 डेज का टारगेट रखेंगे। 20 डेज में ये क्वेश्चंस कवर होके फिर हम सब्जेक्ट टू टॉपिक टू टॉपिक चलेंगे। एक बार ही कमेंट कर दो, 20 दिन लगातार आठ बज के पूरे आठ बजे कौन सा बच्चा जुड़ रहा है। जैसे लूसेंट का कमेंट है ना, सभी का डेडिकेशन है लूसेंट की क्लास में, तो मैं उस क्लास में उम्दा से उम्दा कंटेंट ला रहा हूँ। आप एक बार कमेंट करिए, आठ बजे लगातार बीस दिन तक कौन आने वाला है, इवन सैटरडे संडे। आंसर क्या होगा इसका? बीटा से है, इसका आंसर बीटा से। एक बार कमेंट कर देना भाई सारे सारे। ग्यारह बजे वाला जो लिंक है ना वो मैं लगवा रहा हूँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगवा रहा हूँ, ठीक है, नई सीरीज, ठीक है, अपन लोग लगवाएंगे, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, ये अच्छा क्वेश्चन है, बताइए, ठीक है। लेप्टोपोरोसिस जो है, ये डिसीज जो है किसकी वजह से होती है? अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये क्वेश्चन अच्छा है, पूछा जा सकता है, ये डिसीज किसकी वजह से होती है। कमेंट करें आंसर क्या है। एक काम की क्लास है यार, कुछ टारगेटेड, जब जैसे ऐसा ना कि हमने लूसेंट तीस दिन की स्टार्ट करी तो वो टारगेट है, बहुत ही अच्छा कंटेंट होगा उसमें। सेम ऐसे ही इसका भी बीस दिन का टारगेट रखेंगे तो ज्यादा बढ़िया रहेगा। टारगेटेड पढ़ो हमेशा, ठीक है, हमेशा टारगेटेड पढ़ो, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए।
ठीक है, आंसर क्या है? ये जो डिसीज है लेप्टोस्पायरोसिस जो है किसकी वजह से? वायरस की वजह से होता है। ठीक है, वायरस की वजह से होता है। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन था। एक और क्वेश्चन देखिए, प्यारा क्वेश्चन, नया क्वेश्चन है सारे, जल्दी से बताओ आंसर क्या है। एमनियोसेंटेसिस जो है ये किसका मेथड है बेटा, किस चीज का एक मेथड है? कमेंट करेगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये किस चीज का एक मेथड है, जल्दी से बताएं। एमनियोसेंटेसिस जो है किस चीज का एक मेथड है? बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन, बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, एमनियोसेंटेसिस जो है किसका एक मेथड है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक। ठीक है, आंसर क्या है? Determination of foetal health condition. ठीक है, दिमाग रखिए भ्रूण के स्वास्थ्य की स्थिति को धारने के लिए। ठीक है बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। ठीक है, प्रेगनेंसी के समय का कंसेप्ट जो है उसमें इसमें हम पढ़ लेते हैं। ठीक है, प्रेगनेंसी के क्वेश्चन जो आते हैं वो भी आपको पता होना चाहिए कुछ। ठीक है, ठीक है, ह्यूमन रिप्रोडक्शन सिस्टम से क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, रिप्रोडक्शन के बाद का एम्ब्रियो फॉर्मेशन कैसे होता है, इन सब पे क्वेश्चन आते हैं, छोटे छोटे क्वेश्चन पता होने चाहिए। स्वेट बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, मैमल में स्वेट ग्लैंड का क्या काम है? मैमल्स में स्वेट ग्लैंड का क्या काम है? बेसिक सा क्वेश्चन। ठीक है बेटा, 11 बजे का जो Question Bank है ना, वो मैंने आपको लिंक पिन करके डाल दिया है वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक आ रहा है ना, that is of 11 PM। ठीक, Question Bank, आप उस Question Bank के साथ जरूर जुड़े। ठीक है, आपके काम के लिए है ये Question Bank, आपको बेनिफिट देगा। आप क्या करेंगे, जब ये क्लास एंड होगी ना, उस लिंक को ओपन करके live Aman refer code use करके उसे नोटिफाई करना और मेरा प्रोफाइल फॉलो कर लेना। ठीक है, प्रोफाइल फॉलो कर लेना। आंसर इस क्वेश्चन का है थर्मो रेगुलेशन। अब क्या है थर्मो रेगुलेशन बेटा? हमारे शरीर में जो हीट रहती है ना, इस हीट की वजह से ही, इस हीट की वजह से ही हमारे शरीर में जो है, ठीक है, बहुत सारे रेस्पॉन्स आते हैं, जैसे एंगर हो गया, ठीक है, प्यार आना किसी चीज पर, ठीक है, रेस्पॉन्स जो हम देते हैं ना एग्जैक्टली, ठीक है, इमोशनल रेस्पॉन्स जो होते हैं हमारे थर्मो रेगुलेशन पे डिपेंड करते हैं। स्वेट ग्लैंड प्राइमरली थर्मो रेगुलेशन करती है। ठीक है, चलो एक और क्वेश्चन देखिए। ठीक है बेटा, चॉकलेट हमारे शरीर, देखो ये ये क्वेश्चन पढ़ने के बाद ये तो समझ आ जाएगा कि हाँ भाई चॉकलेट ज्यादा भी नहीं खानी चाहिए। ठीक है, ये क्वेश्चन पढ़ के ये तो समझ आ ही जाएगा। अच्छा क्वेश्चन पूछ लिया मैंने। पीडीएफ बेटा, इंफॉर्मेशन टेक अभी पांच बजे क्लास कराई, उसका पीडीएफ कमेंट बॉक्स पे है, सात बजे का कमेंट बॉक्स पे, अभी इसका भी कमेंट बॉक्स पे आएगा। चॉकलेट हमारे शरीर के लिए हानिकारक है, उसमें क्या ज्यादा हो सकता है, और ऐसा नहीं कि सभी चॉकलेट में होता है, कुछ ही चॉकलेट में ज्यादा हो सकता है और ये खतरनाक होता है।
ठीक है बेटा, चॉकलेट किस लिए नहीं खानी चाहिए ज्यादा, ठीक है, बैड फॉर हेल्थ है क्योंकि उसमें लेड होता है, ठीक है, दिमाग रखिएगा। ये नए क्वेश्चन है बेटा, ये क्वेश्चन आ जाते हैं दिमाग का दही करने वाले क्वेश्चन है, दिमाग का, ठीक है, डी के डी करने वाले क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ऐसे ही क्वेश्चन आपके दिमाग खराब करेंगे, ठीक है, कि भाई चॉकलेट में अब ऐसा क्या पाया जाता है, ठीक है, दिमाग को रखिएगा, लेड होता है उसमें, जिसकी वजह से वो खतरनाक साबित भी हो सकता है बहुत ज्यादा खाना, ठीक है। हाँ जी, इसमें से कौन सी स्टारफिश की लोकोमोटरी, ठीक है, लोकोमोटरी ऑर्गन है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर, कौन सी लोकोमोटरी ऑर्गन है स्टारफिश में? बन जाएगा तो खा लेना बेटा, हम तो कभी ना खाए, ठीक है, हमें लेड से परहेज है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ट्यूबफिट्स। ट्यूबफिट्स जो है लोकोमोटरी है, ठीक है, बड़ा आसान सा क्वेश्चन था। ग्रीन ब्लॉक अगर आपने कभी साइंस से संबंधित सुना हो, ठीक है, दिमाग पर रखिए, अगर आपने साइंस से संबंधित सुना हो तो बताइए ग्रीन ब्लॉक का क्या मतलब है, जल्दी से बताइएगा ग्रीन ब्लॉक का क्या मतलब। अगर आपने साइंस से संबंधित सुना है तो आपको आता होगा, ठीक है, अगर आपने साइंस से संबंधित सुना है तो आपको ग्रीन ब्लॉक का मतलब पता होगा। जल्दी से बताइए बेटा, पूरी क्लास करनी है, मैं तो छोड़ता ही नहीं क्लास जल्दी से, ठीक है, पूरी क्लास कवर करवाता हूँ ए टू जेड, ठीक है। अपने पास समय ही समय, हमने पढ़ाने का ही काम है सारा, तो अपन लोग उसी हिसाब से करते हैं, ठीक है बेटा। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। पीडीएफ कमेंट बॉक्स पे आ रहा है, ठीक है, हर एक क्लास का मैं हर क्लास का चेक भी करता हूं कि अपना कमेंट बॉक्स पे पीडीएफ आ रहा है कि नहीं, तो वो भाई हर क्लास का आ रहा है। इसका तो सिंपल है ना कि हम पीडीएफ तो मिल रही है ना हर एक क्लास की, ठीक है। आंसर क्या, ग्रीन ब्लॉक किससे? बायोब्रिक से संबंधित है, ठीक है। प्यारा क्वेश्चन है, अपडेटेड वन है। अब ये क्यों क्वेश्चन है, देखो अपन लोग जो हम वॉल बनाने के लिए ईंट यूज करते हैं ना, वो होती तो ठीक है, इसमें कोई नुकसान नहीं है, लेकिन उसको कंस्ट्रक्ट करने में ना थोड़ा सा नुकसान होता है, एनवायरमेंटल पोल्यूशन। बायोब्रिक जो है ग्रीन ब्लॉक्स कहते हैं उसे। अच्छा क्वेश्चन, ठीक है। हाँ जी, जो मधुमक्खी है उसके जहर को क्या कहा जाता है, कैसा होता है मधुमक्खी का जहर, कैसा होता है? इतना छोटा सा क्वेश्चन ही मिलेगा ग्रुप डी में या एसएससी में, रेलवे में ऐसा ही क्वेश्चन, डिफेंस में ऐसा ही क्वेश्चन आएगा। और डेली ऐसे क्वेश्चन कराने के लिए आठ पीएम पे अपन लोग जुड़ रहे हैं, ठीक है। डेली ऐसे क्वेश्चन, लेवल है, एग्जाम के लेवल के हिसाब से चलोगे ना तो वो सिलेक्शन का कारण बनता है। बहुत ज्यादा ऊपर चढ़ोगे तब भी बेकार है, बहुत नीचे गिरोगे तब भी बेकार है, ठीक है। तो उस एग्जाम्पल के हिसाब से पढ़ो कि हाँ ये क्वेश्चन आ सकता है भाई, शहद मधुमक्खी जो होती है उसका जहर क्या होता है बेटा, एसिडिक होता है, अम्लीय होता है, ठीक है। एसिडिक और बेसिक सो क्वेश्चन है कि बेसिक क्वेश्चन है ना, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन, ये भी अच्छा क्वेश्चन, ठीक है। ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव, कौन सा हार्मोन यूज होता है ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव में? बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है, बड़ा आसान सा क्वेश्चन, बेसिक है, सभी जानते होंगे। आंसर क्या है क्वेश्चन, ठीक है। ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव जो होते हैं उसमें कौन सा हार्मोन यूज होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या।
ठीक है, चलो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, याद रखें प्रोजेस्ट्रॉन इसका आंसर है, ठीक है, प्रोजेस्ट्रॉन इसका आंसर है, hormone that is use as a oral contraceptive जो है बेसिक सा क्वेश्चन है, ठीक है, हमें ये सब चीजें पता होनी चाहिए, ठीक है, पेपर में आ रही है यार आजकल क्वेश्चन में आते हैं ये सब चीजें, ठीक है, बताइए बताइए इस क्वेश्चन का answer, foot and mouth disease जो एनिमल्स में होती है, ठीक है बेटा, वो किसकी वजह से हो रही है, कमेंट कमेंट करेगा, ठीक है, जो एनिमल्स को फूट और माउथ डिसीज हो रही है वो किसके वजह, वायरस की वजह से, कौन से आ, क्या बोलते हैं, ठीक है, प्रोटोजोन, फंगस, बैक्टीरिया, वायरस, किसकी वजह से फ्रूट और माउथ डिसीज एनिमल में हो रही है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, बताएं आंसर क्या होगा, ठीक है, आंसर क्या होगा बताएं, जल्दी से बताएं, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, आंसर क्या होगा, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन देखो बेटा, शेयर करो सेशन को, वायरस इसका आंसर है, ठीक है, वायरस इसका आंसर है, शेयर करो सेशन को सारे के सारे, डेली बेसिस पे आओ, ठीक है, बताओ, ये बेसिक है क्वेश्चन, बहुत ज्यादा बेसिक क्वेश्चन है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम बीएसए कहते हैं इसे हम, antibiotics are one which attack which of the following, broad spectrum antibiotics किस पे अटैक करते हैं, खतरनाक क्वेश्चन, बेसिक क्वेश्चन है लेकिन खतरनाक है, ठीक है, बताइए ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स। देखो अब मैं आपको बोलूं कि भाई एंटीबायोटिक क्या होता है, सिंपल सा, ठीक है, आपको कोई डॉक्टर दवाई देता ना, उसके साथ एक एंटीबायोटिक ऐसा देता है कि वो किसी ना किसी चीज को हैंडल कर लेगा, ठीक है, पैथोजन कौन से भी हो गए ना उनको हैंडल कर लेगा, एंटीबायोटिक हमेशा होता है, ठीक है। मैं इवन मेरा खुद का गला खराब है, मैं एक ही एंटीबायोटिक यूज कर रहा हूँ, सो that कि अगर कुछ भी होगा कुछ ना कुछ तो असर होगा इस पर, ठीक है। तो भाई एंटीबायोटिक जो है पैथोजन्स पे, ठीक है, असर करता है कहीं ना कहीं। एक और क्वेश्चन देखिए बेटा मुकेश, नौ बजे वाली जो करंट अफेयर की क्लास है अब दस बजे हो चुकी है। अनअकैडमी पे मैं दो ही सेशन कराता हूँ। मैंने अभी क्या बोला, 11 पीएम का जो क्वेश्चन बैंक है उसे नोटिफाई कर लो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो सबसे पहला लिंक है 11 पीएम क्वेश्चन बैंक लिखा हुआ है, उसे नोटिफाई करो, क्योंकि यार वो क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वो क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है, 11 पीएम का क्वेश्चन बैंक, ठीक है। Allantois of foetus is help in, बड़ा आसान क्वेश्चन, एक्सक्रीशन में हेल्प करता है। ये बताइए, pigment involve in the photosynthetic activity, कौन सा पिगमेंट इन्वॉल्व फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी में कौन सा पिगमेंट होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, क्लोरोफिल आंसर है बेटा। याद रखना अपने प्लस कोर्सेज लाइव में मैं आपको 8 मार्च तक बता रहा हूं आपको कि आप 8 मार्च से पहले जुड़े, इवन आप 3 मार्च से पहले जुड़ेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। SSC goal live अपन रेफर कोड यूज करिए, ठीक है, डायरेक्टली 10% डिस्काउंट के लिए, ठीक है। Gene hereditary unit are situated, बताइए जीन जो एक हेरिडिटरी यूनिट है, स्मॉलेस्ट हेरिडिटरी यूनिट है, ये स्मॉलेस्ट हेरिडिटरी यूनिट है, ये किसमें सिचुएटेड है? बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन कि जो एक स्मॉलेस्ट हेरिडिटरी यूनिट है जीन, ये किसमें सिचुएटेड है बेटा, कमेंट करें आंसर क्या होगा, ठीक है, आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएंगे।
ठीक है, बेसिक सा क्वेश्चन है, आंसर इसका क्रोमोसोम। ठीक है, आंसर इसका क्रोमोसोम, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलो एक और क्वेश्चन देखो, ठीक है, छोड़ेंगे। ट्रांसलोकेशन ऑफ वाटर is, बताइए इसमें से कौन सा ट्रांसलोकेशन ऑफ वाटर से संबंधित है बेटा, कमेंट करिएगा आंसर क्या होगा। ठीक है, आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। ठीक है, चलो आंसर क्या है, translocation of water is related to both. ठीक है, दिमाग रखें। ठीक है, ठीक है, आंसर क्या है, एपोप्लेक्टिक और स्प्लेंक्टिक दोनों इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। ठीक है, चलो एक और क्वेश्चन देखिएगा, pick out the disease among the following, इसमें से कौन सा, ठीक है, इन चारों में से कौन सी बीमारी है, जल्दी से बताइए किसको होती है यार, बेसिक सा यार, सारे समझते होंगे। ये बड़ा आसान है, हेपेटाइटिस है। Hepatitis is a brain inflation, hepatitis sorry liver inflation, ठीक है, hepatitis is a liver inflation जो कि एक वायरस है, ठीक है, सिंपल सी बात है, एक वायरस है, ठीक है, तो हेपेटाइटिस वायरस की वजह से होता है, तो अपना हेपेटाइटिस हमें पता होना, बेसिक सा क्वेश्चन है ना। ठीक है, बीसीजी इम्यूनाइजेशन इज फॉर, बड़ा प्यारा क्वेश्चन, ठीक है, फाइनल क्वेश्चन है अपनी क्लास का, जल्दी से बताएगा बीसीजी इम्यूनाइजेशन जो है किससे संबंधित है, कमेंट करें इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएगा बीसीजी इम्यूनाइजेशन जो है किससे संबंधित है, जल्दी से बताएं आंसर क्या होगा। ठीक है, आसान क्या होगा, फाइनल क्वेश्चन है बेटा, याद रखना आपको क्या करना है, छोटे से काम करो। पहला तो 8 PM ये सीरीज स्टार्ट हो चुकी है Speedy Science, तो इसको अब छोड़ना मत, ठीक है, डेली देखिए, ठीक है, कल भी क्लास 8 बजे wifistudy studios पे होगी, चैनल सब खुद ओपन करना और अपने आप आ जाना। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों याद रखिएगा, जब आप जितने बच्चे देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लें चैनल को, जितने बच्चे देख रहे हैं 11 बजे का Question Bank ना मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पहला लिंक डलवाया 11 PM Question Bank. आप क्या करो, उसको लिंक को ओपन करो अभी और live Aman refer code use करके उसे क्लास को नोटिफाई कर लो और मेरे प्रोफाइल को फॉलो कर लो। 11 बजे करेंगे Question Bank, बीच में एक 10-15 का लाइव टेस्ट होगा, जरूर देखिएगा wifistudy चैनल पर, ठीक है। आंसर क्या इसका, ट्यूबरक्लोसिस इसका आंसर है। आप अगर मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं, देखो यार अपना सिस्टम ये है कि हम आप सभी के साथ, आप जितने भी बच्चे रहे आप सभी का बेनिफिट चाहते हैं, उसमें सबसे बेनिफिशियल क्लासेस मैं आपको जरूर बताऊंगा, ठीक है। पहली क्लास 5 बजे लूसेंट की wifistudy पे होती, फिर 7 बजे जे, और फिर 8 बजे ये जो आप पढ़ रहे हो, ये this is one of the top class of science, आपको Speedy Science की जो पढ़नी है आपको, ठीक है।
मेरी तरफ से। आप एक काम करें, छोटा सा भी आपके पास समय है, दस पंद्रह पे लाइव टेस्ट होगा, अभी समय उसमें एक डेढ़ घंटा अभी, ठीक है, एक डेढ़ घंटा पूरा है। एक काम करिए, अगर आप पहली बार जुड़े हैं तो इंडियन पॉलिटी सर्च करो सारे सारे, एक छोटा सा काम करो, ये काम कर लोगे तो आपको बहुत बेनिफिट है। इंडियन पॉलिटी सर्च करो, आपको ये ऐसा थंबनेल दिखेगा, छह घंटे का मैराथन। मेरा नाम मत लगाना, सिर्फ इंडियन पॉलिटी सर्च करना, अपने इसी चैनल पे क्लास आएगी। इसको ना ओपन करके दस पंद्रह मिनट देखो, आपका लिटरली मन करेगा हाँ भाई मैं पॉलिटी कवर कर लूं, एक बारी सेव एज कर लूं, पंद्रह पंद्रह मिनट डेली देख लूं इस क्लास को, छह घंटे कवर करके सारे टॉपिक कवर कर लूं। ठीक है, टॉपिक टू टॉपिक क्लास है, जरूर ओपन करो एक बार, दस पंद्रह मिनट पहले देखो, अभी ये काम करो। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्वेश्चन बैंक का डलवाया मैंने, ठीक है, वो देखो। प्लस कोर्सेज, बेटा ये काम कर लेना, अगर सिलेक्शन चाहते हो तो आप गाइडेंस के थ्रू पढ़ो, एसएससी एमटीएस की अलग गाइडेंस, सीएचएसएल पूरा अलग से, सीईटी अलग से। आप मेरे जो लाइव कोर्सेज स्टार्ट हो रहे हैं वो आठ मार्च से लाइव हो रहे हैं, फुल सब्जेक्ट्स के साथ, रीजनिंग, मैथ, इन सब के साथ, ठीक है बेटा। पीडीएफ कमेंट बॉक्स में डलवाऊंगा, mock test, standard book coverage, doubt session, इन सबको कवर करके मैं स्टार्ट कर रहा हूं बेटा। जैसे आप गोल सिलेक्ट करते हैं ना एसएससी, ये पूरा बैच है अपना, ठीक है, इनके स, इनके साथ मैं आठ मार्च का एक और लाइव कर रहा हूं, ठीक है, ये काम की चीज है, ठीक है। जैसे आप गोल सिलेक्ट कर रहे हो एसएससी, तो आप एसएससी गोल सिलेक्ट करके गेट्स में क्लिक करके ये मंथ सिलेक्ट करके इधर रेफर कोड जरूर लगाएगा लाइव अमन। ये रेफर कोड आपको टेन परसेंट डिस्काउंट देगा, इंस्टेंट डिस्काउंट टेन परसेंट। आपका ये कोर्स थ्री हंड्रेड के आसपास पड़ेगा मंथली पूरे सब्जेक्ट का, इससे कम कोर्स में भाई कुछ भी नहीं हो सकता। और ऐसा अगर आप कंटेंट पढ़ोगे, डिलीवर करवाऊंगा मैं आपको ऐसा कंटेंट हर एक सब्जेक्ट में जो आपको बेनिफिट देगा, ठीक है। Live Aman refer code use करो और तीन मार्च से पहले जुड़ना, तीन मार्च यानी कि परसों से पहले, काम की क्लास है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए धन्यवाद, सेशन को एंड करते हैं, ठीक है, सेशन को एंड करते हैं, मिलते हैं थोड़ी देर बाद, ठीक है। चलिए सेशन को एंड करते हैं, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। दस पंद्रह के लाइव टेस्ट में क्वेश्चन बैंक में मिलिए, इंडियन पॉलिटी सर्च करना आपकी जिम्मेदारी, सेशन को लाइक करिएगा, ठीक है। ओके भाई, पीडीएफ में कमेंट बॉक्स पे डलवा रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट आ जाएगी अभी, ठीक है, हंड्रेड परसेंट अभी आ जाएगी।